में BJP और प्रशासन आमने सामने है। प्रशासन से नाराज BJP रिटर्निंग ऑफिसर को हटाने की मांग कर रही है। BJP का आरोप है कि जिला प्रशासन मोदी की रैली को लेकर पक्षपात कर रहा है।
मां बेटे की सरकार गई।
रिटर्निंग ऑफिसर निष्पक्ष चुनाव के लिए एक खतरा बन गए हैं।
बनारस में BJP के इस नए रण की वजह है मोदी के कार्यक्रमों को इजाजत मिलने में देरी। दरअसल बारह मई को बनारस में होने वाली वोटिंग से ठीक पहले BJP ने Varanasi में मोदी के कई कार्यक्रम तय किए थे। रोहनिया इलाके में मोदी की जनसभा, बेनियाबाग मैदान में मोदी की रैली, होटल में डेढ़ सौ बुद्धिजीवियों के साथ बैठक और गंगा घाट पर मोदी के गंगा आरती का कार्यक्रम। स्थानीय प्रशासन ने सुरक्षा कारणों और आई बी की रिपोर्ट का हवाला देते हुए पहले बनारस में तीन कार्यक्रमों को इजाजत नहीं दी, सिर्फ रोहनिया की जनसभा को मंजूरी दी। हालांकि BJP के जबरदस्त विरोध के बाद देर शाम तक प्रशासन के हाथ पांव फूल गए। प्रशासन ने बेनियाबाग की रैली को छोड़कर बाकी सभी कार्यक्रमों को इजाजत दे दी, लेकिन अब BJP ने खुद रोहनिया रैली को छोड़कर बाकी सभी प्रोग्राम कैंसिल कर दिए।
मोदी जी की एक ही रैली जिसको समय पर अनुमति दी गई है, वो रोहनिया असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की रैली कल चालू है। बाकी के तीनों कार्यक्रम को भारतीय जनता पार्टी ने स्वतः ही समय पर अनुमति न मिलने के कारण रद्द किया है।
अरुण जेटली ने चुनाव आयोग को चिट्ठी लिख नाराजगी जताई। सर, मैंने आपको सुबह से तीन चिट्ठियां लिखी हैं, जिसका कोई जवाब नहीं मिला। रिटर्निंग अफसर Narendra Modi की रैली, गंगा पूजन और बुद्धिजीवियों के साथ मीटिंग की इजाजत नहीं दे रहे हैं। अगर देर शाम को इजाजत मिल भी जाती है तो कोई फायदा नहीं। BJP कल Varanasi में तीन में से कोई भी कार्यक्रम नहीं करेगी। हम कल Varanasi में और आपके दफ्तर पर विरोध प्रदर्शन करेंगे, जिसके लिए आपकी इजाजत की जरूरत नहीं है। अरुण जेटली की चिट्ठी और अमित शाह के बयान से साफ है कि बनारस के लिए BJP ने बड़ा प्लान तैयार किया है। चुनाव आयोग के बहाने BJP का एजेंडा कहीं न कहीं बनारस का माहौल गर्म रखना है, जिसमें वो चूकने वाली नहीं।